आज हम बात करेंगे बच्चे और योग की। तो सभी दूरदर्शन के दर्शकों को मैं राफिया नाज, मेरी तरफ से सभी को जय हिंद, जोहार। किस तरीके से योग हमारे लिए ज़रूरी है, किस तरीके से योग को हम अपने दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं और योग कितना महत्वपूर्ण है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ये छोटे बच्चे किस प्रकार से हमारे देश का भविष्य है और अगर हम इन बच्चों का नींव योग के साथ रखेंगे तो किस तरीके से हमारा एक स्वस्थ भारत का निर्माण हम कर सकते हैं। जी हाँ, योग जिसका मतलब होता है जोड़ना, योग जिसका मतलब होता है कि अपने अंदर सकारात्मकता को जोड़ करके नकारात्मकता को दूर करना, योग जो आज पूरे विश्व भर में अपना लोहा मन, मना चुका है, योग जिसकी पहचान देश के साथ विदेशों तक है। तो हम किस प्रकार से योग को अपने दिनचर्या में शामिल करेंगे और किस प्रकार से अपने बच्चों को मोटिवेट करेंगे योग करने के लिए, आज हम सीखेंगे। और सबसे पहले हम बात करेंगे योग में प्राणायाम की। तो प्राणायाम, प्राणायाम जिसका अर्थ होता है प्राण जोड़ आयाम। प्राण जोड़ आयाम मतलब प्राण का जब हम विस्तार करते हैं, अपने जीवन का जब हम विस्तार करते हैं तो उसको हम कहते हैं प्राणायाम। और प्राणायाम में हम क्या करते हैं? प्राणायाम में हम श्वसन क्रिया करते हैं और ये श्वसन क्रिया पे निर्भर रहता है। तो जिस तरीके से हम जानते हैं कि ये पांच उंगलियां हमारे पांच तत्वों को डेडिकेट करती है, उसी तरीके से हम प्राणायाम में मुद्रा लगाते हैं। तो ये पांच उंगलियां जो है हमारी, ये हमारे अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल। तो जब हम अपने अंदर के गुस्से को, अहंकार को और नकारात्मकता को जब हम ख़त्म करते हैं, तब हम ये अग्नि और वायु को हम मिलाते हैं, क्योंकि आग को शांत करने वाला जो एकमात्र साधन है वो साधन होता है वायु। तो जब हम अपने अंगूठे को अपने इशारे वाली उंगली पे लगाते हैं और तीनों उंगली को सीधे करते हैं, तो इस मुद्रा को कहते हैं ज्ञान मुद्रा। और ज्ञान मुद्रा में हम बैठ करके प्राणायाम करेंगे आज। तो ज्ञान मुद्रा में बैठ करके प्राणायाम करने के लिए हमें सबसे पहले सुखासन में बैठना है। तो हम सुखासन में इस प्रकार बैठेंगे। जब हम सुखासन में बैठते हैं तो हमारी रीढ़ की हड्डी सीधी होती है, हमारा पैर एक दूसरे के ऊपर चढ़ा नहीं रहता है, वो इस पोर्शन में हमारा पैर रहता है। अब इस पोर्शन में हमारा पैर क्यों रहता है, क्यों एक दूसरे के ऊपर चढ़ा नहीं रहता है? अगर हम इस पोजीशन में बैठेंगे तो जो हमारा शरीर का जो वज़न है वो वज़न पूरे तरीके से डिवाइड हो जाएगा आपके जांघों पे, जिससे कि आपका जो टेलबोन होगा उस टेलबोन पे आपका प्रेशर नहीं पड़ेगा और आपको कमर से रिलेटेड समस्या उत्पन्न नहीं होगी। इसलिए हम सुखासन में बैठते हैं और ज्ञान मुद्रा करके पीठ को सीधा करके आंखों को बंद करते हैं और लंबी गहरी सांस लेते हैं। सांसों की गति इतनी धीमी रखेंगे कि हमें खुद की सांसों की आवाज़ खुद ना सुनाई दे और आंख बंद रहेगा। और ये प्राणायाम हम कम से कम तीन मिनट तक करेंगे। आंखों को बंद करें, पीठ सीधा। और ये बच्चे भी कर सकते हैं। जैसा कि हम देख सकते हैं, सबसे आगे जो बैठे हुए हैं जुहान आजम, वो मात्र चार साल के हैं। तो हम अगर बच्चों को हम बचपन से ही सिखा दें योग करना, अगर हम बचपन से ही बच्चों को योग की आदत डलवा दें, तो इससे क्या होगा कि हमारा जो नींव है वो स्वस्थ रहेगा। हम हमेशा स्वस्थ रहेंगे, पढ़ाई में हमारे बच्चों का ध्यान रहेगा, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा। तो इस तरीके से मेडिटेशन करना है, लंबी गहरी सांसें लेना है, सांसों को पूरे लंग्स, पेट तक भरना है, लंबी गहरी सांसें लेना है, आंखें बंद रहती हैं। और जब हम तीन मिनट के बाद विश्राम करेंगे तब हम क्या करेंगे, दोनों हाथों को ऊपर उठाएंगे, <clears throat> एक दूसरे में रगड़ेंगे, आंख और पूरे चेहरे पे लगाएंगे। दोनों हाथों को ऊपर करें, एक दूसरे में रगड़ें, आंख और पूरे चेहरे पे लगाएं। अब धीरे धीरे अपनी आंखों को खोलें। तो इस तरीके से हम आंख खोलते हैं। अब हम आएंगे आसन की तरफ बात करने। तो जब हम आसन की तरफ बात करेंगे तो बच्चों को हम बचपन से ही आदत दिला दें वज्रासन में बैठने की, खाने से पहले, खाने के बाद और पढ़ने से पहले और पढ़ने के बाद। इससे क्या होगा कि बच्चों का जो डाइजेशन सिस्टम है वो डाइजेशन सिस्टम हमारा बच्चों का स्ट्रांग होगा। तो वज्रासन में बैठने के लिए हम क्या करते हैं कि दोनों पैरों को मोड़ेंगे। अब धीरे धीरे घुटने के ऊपर हाथ को रखेंगे। सभी धीरे धीरे अपने पैरों को मोड़ें, घुटने के ऊपर हाथ को रखें, आंखों को बंद, पीठ सीधा। तो ये जो आसन हम कर रहे हैं इस आसन का नाम है वज्रासन। तो इस वज्रासन को करने के लिए हमारी पीठ सीधा, हाथ सीधा, हिप हमारा एड़ियों के पीछे रहता है। और इस आसन को खाने से पहले और खाने के बाद करें। पाचन क्रिया जो है आपकी मजबूत होगी, रीढ़ की हड्डियां आपकी मजबूत होगी, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा और हम अच्छे तरीके से जो आजकल के बच्चों को डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है तो वो डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम हमारी दूर होगी। तो ये आसन कम से कम अपने बच्चों को बचपन में ही आदत दिला दे। जिस तरीके से आ, हम छोटे उम्र में करते हैं और छोटी उम्र में योग का हम अगर आदत दिलाते हैं तो उससे क्या होगा कि बच्चे के जो जीवन शैली में जिस प्रकार से भोजन करना, जिस प्रकार से पढ़ना लिखना एक आदत बन जाता है, उसी तरीके से योग बच्चों के लिए एक आदत बन जाएगा, जो आदत हमारे प्रगतिशील देश के लिए, हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा। कि वज्रासन में बैठे हैं, अब वज्रासन से हटने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों हाथों को ऊपर करेंगे, दोनों हाथों को ऊपर करें, एक दूसरे में रगड़े, आंख और चेहरे के ऊपर लगाएं और धीरे-धीरे आंख को खोलें, रिलैक्स। अब हम जब दूसरे आसन में मूव करेंगे तब हम बच्चों को हम क्या सिखाएंगे कि किस प्रकार से हम अपने बच्चों को कंसंट्रेशन पावर बिल्ड कर सकते हैं, किस प्रकार से हम आ, बच्चों को उनकी जो स्मरण शक्ति है उसको किस प्रकार से हम मजबूत कर सकते हैं। आंखों की जो रोशनी आजकल बच्चों में चली जा रही है, बच्चों को बचपन से ही चश्मे लग रहे हैं, तो किस तरीके से हम इन सब चीज़ों से बच्चों को दूर रख सकते हैं। तो उसके लिए एक हमारा जो प्राणायाम रहता है वो त्रिटक प्राणायाम रहता है। उसमें हम क्या करते हैं, हम अपने जो हमारा अंगूठा है उस अंगूठे को हम अपने चिन्ह के नीचे लगाते हैं और इस प्रकार से छोटी उंगलियों को देखते हैं। तो सभी अंगूठों को ऐसे चिन्ह के नीचे लगाएंगे, एक हाथ से कानी उंगली को सीधा करेंगे जो हमारी छोटी उंगली रहती है। अब इस पे हम कंसंट्रेशन करेंगे। ये हम तब तक देखते रहेंगे जब तक हमारी नज़र धुंधली ना हो जाए, ये हमारी उंगली धुंधली ना दिखने लगे। इससे क्या होगा कि बच्चों के जो चश्मे से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, देखेंगे कि छोटी उम्र में ही बच्चे किस प्रकार से उनको चश्मे की ज़रूरत पड़ती है, मोटे-मोटे बच्चे चश्मे लगाने लगते हैं, तो इन समस्याओं से दूर हमें दूरी मिलती है। अब इसमें हम रिलैक्स कैसे करेंगे, धीरे-धीरे अपनी आंखों को बंद करेंगे, हाथ को नीचे करेंगे, हाथ को एक दूसरे में रब करेंगे, आंख और पूरे चेहरे पे लगाएंगे। अब धीरे-धीरे आंखों को खोलेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि बार-बार हाथ को रब करना, आंखों पे लगाना, फिर हाथ को हटाना, ये क्यों कर रहे हैं और क्यों करें? तो देखिए, जिस प्रकार से एक शीशा होता है, वो शीशा पूरा गर्म होता है और उस गर्म शीशे में अगर हम ठंडा पानी मार दें तो क्या होगा, वो शीशा टूट जाएगा। उसी प्रकार से जब हम आंख बंद करते हैं, हमारी जो आंखों की नसें होती हैं वो पूरी नसें शांत हो जाती है। और जब हम जो गर्म वातावरण में हम अचानक से अपनी आंखें खोल देते हैं तो उससे क्या होता है कि जो रोशनियाँ हमारे आंखों में पड़ती है, तो जो छोटे-छोटे नसें होती हैं उन छोटे-छोटे नसों में आ, समस्या उत्पन्न होती है, आँख लाल होने लगता है, आंखों में जलन होने लगता है। तो जब कभी भी आप आसन या प्राणायाम करें तो हाथ तो अगर आंख बंद करके करें तो हाथों को रगड़ करके आंख और पूरे चेहरे पे लगाएं, फिर धीरे धीरे अपनी आंखों को खोलें। ऐसा आप सो करके जगने के बाद भी कर सकते हैं। इससे आपकी आंखों की समस्या दूर होती है। और साथ ही साथ आपको एक टिप्स देना चाहूँगी कि हमारी जो उंगलियां रहती हैं, इस उंगलियों के जो बीच में हमारा ये जो पॉइंट रहता है, ये पॉइंट हमारा रहता है नेत्र का। तो जब हम इस पॉइंट पे डेली हम प्रेस करते हैं रोज़ाना दो से तीन मिनट दोनों पॉइंट पे, तो आंखों से संबंधित जो भी समस्याएं होती है वो सारी समस्याएं दूर होती हैं। तो आइए अब हम दूसरे आसन की तरफ आते हैं। तो अब हम करेंगे मंडूकासन। मंडूकासन जिसका नाम पड़ा मेंढक को डेडिकेट करके, क्योंकि योग में जितने भी आसनों के नाम हैं, जितने भी प्राणायाम हैं, सारे प्राकृतिक जो हमारी चीज़ें हैं उन चीज़ों के ऊपर रखा गया है। तो मंडूकासन करने के लिए हम सबसे पहले वज्रासन में बैठते हैं। वज्रासन में बैठने के बाद दोनों हाथों को सीधा करते हैं, पेट पे लगाते हैं, सांस अंदर खींच के सामने की तरफ झुकते हैं। <clears throat> सर हमारा ज़मीन पे रहता है और सांसें धीमी गति में लेते हैं। इससे क्या होता है कि देखिए, जब हम अपने हाथों को मुट्ठी बांधते हैं और पेट पर रख के नीचे झुकते हैं तो हमारे आंतों पे प्रेशर पड़ता है, हमारे किडनी पे, लीवर पे, सारी जगहों पे प्रेशर पड़ता है। और जब सांस हम ऊपर और नीचे लेते हैं तो वो आपस में घर्षण करते हैं। तो जब वो आपस में घर्षण करते हैं तो उससे क्या होता है कि उन आंतों का, हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, जो हमारे ऑर्गन्स का मसाज होता है। तो जब वो मसाज होता है तो उसमें मोशंस क्रिएट होता है। जब मोशंस क्रिएट होता है तो उसमें रक्त का संचार अच्छे तरीके से होता है और हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स है वो ऑर्गन्स हमारे स्वस्थ रहते हैं। अब हम वापस कैसे आएंगे और किनको इसमें ध्यान देना है कि कौन ये आसन ना करे। तो मंडूक आसन जिनको भी स्लिप डिस्क से रिलेटेड प्रॉब्लम है या फिर जिनका तुरंत ऑपरेशन हुआ है वो मंडूक आसन को अवॉइड करें। और जैसा कि हम जानते हैं कि अभी हम कोरोना काल से निकल करके वापस आए हैं और कितना दर्दनाक मंजर दिखने को मिला है, तो ज़रूरत हमें क्या चीज़ की थी? इम्यूनिटी को बूस्ट करने की, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने की। तो ये मंडूकासन इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो आप सभी दर्शक बचपन से ही बच्चों को मंडूकासन करने की आदत दिला दें, जिससे कि बच्चे अपने इंटरनल ऑर्गन्स को स्ट्रॉन्ग करें, अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करें। तो सभी रिलैक्स हो, दोनों हाथों को सामने सामने लेकर के आए धीरे धीरे।
हाथों को ऊपर एक दूसरे में रब करना है, आंख और पूरे चेहरे पे। अब धीरे धीरे हथेलियों के अंदर आंख को खोलना है। तीसरा आसन हम करेंगे। उस आसन को करने के लिए हम सो जाएंगे। उत्तान पदासन। उत्थान मीन्स होता है उठाना, पद मीन्स होता है पैर। तो जब हम अपने पैरों को उठाते हैं तो वो आसन हो जाता है उत्तान पदासन। तो सभी सो जाए। अब धीरे धीरे अपने पैरों को 40 डिग्री में हमें उठाना है, घुटना मुड़ेगा नहीं। इस आसन को करने से क्या होगा कि आजकल के डेट में जो बच्चे फास्ट फूड खाते हैं, जो स्वस्थ, जो हमें एकदम फ्रेश और एकदम हाइजीन भोजन नहीं मिलता है, तो क्या होता है बच्चों को डायरिया से रिलेटेड बहुत समस्याएं उत्पन्न होती है। तो अगर हम ये आसन बच्चों को करवाते हैं रोज़ाना एक से दो मिनट, तो इससे क्या होगा कि बच्चों को डायरिया से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर मान लीजिए कि कोई बच्चों को कमर दर्द की समस्या है या फिर किसी बच्चों को मान लीजिए कि कंसंट्रेशन नहीं हो पाता, रीढ़ की हड्डी मजबूत नहीं होती, तो ये आसन वो कर सकते हैं। रिलैक्स। तो ये उत्तान पदासन को रोज़ाना अपने जीवन में बच्चों को सुचारू रूप से शामिल करवाएं। इससे बच्चे सुचारू ढंग से ढंग से अपने कंसंट्रेशन को बिल्ड कर पाएंगे, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे, उनका थाइज मजबूत होगा और साथ ही साथ उन्हें डायरिया और कई अन्य बीमारियों से उन्हें समाधान मिलेगा। क्योंकि योग हमें हमारी भारतीय संस्कृति की देन है, योग हमें आशीर्वाद के रूप में मिला है। तो अगर योग एक ऐसा अमृत है, अगर उसको हम रोज़ाना अपने सुचारू ढंग से अपने जीवन में शामिल करते हैं तो हमें दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सभी बैठ जाएं। अब हम करेंगे कंसंट्रेशन के लिए। बहुत सारे पेरेंट्स को ये समस्या होती है कि जब हम बुक्स खोलते हैं तो बुक्स खोलने के बाद हमारे बच्चे आंसर याद करते हैं, पर परीक्षा में जब बैठते हैं तो वो सारे सवालों का जवाब भूल जाते हैं। तो किस तरीके से हम अपनी स्मरण शक्ति को स्ट्रांग करें, किस तरीके से हम अपने कंसंट्रेशन को स्ट्रांग करें, ये ज़रूरत है हमें करने की। तो हम जब तुलादंडासन करते हैं तो इससे क्या होता है कि हमारा कंसंट्रेशन पावर बढ़ता है। तो हम देखेंगे कि तुलादंडासन हम कैसे करेंगे। आ, अभी हमें तुलादंडासन दिव्या करके दिखाएंगी। दिव्या आप आगे आ जाए।
तुला दंडासन करने के लिए हमें सबसे पहले खड़े रहना पड़ता है, पीठ हमारा सीधा रहता है, फिर धीरे धीरे दोनों हाथ ऊपर होता है और जब दोनों हाथ ऊपर होता है तो जब हम तराजू, जिस तरीके से आप कहते हैं ना कि तराजू तराजू को आप देखे होंगे कि जब हम आगे सामान डालते हैं तो दोनों इक्वल एकदम बराबर से उठता है। तो तुला दंडासन करने के लिए जैसे जैसे हाथ आगे जाएगा वैसे ही वैसे ही पैर ऊपर आएगा। तो ये आसन जो होता है तुला दंडासन, इससे बच्चों का कंसंट्रेशन पावर बिल्ड होता है, हमारे बच्चों का जो रीढ़ की हड्डी होती है वो मजबूत होती है, थाइस का मसल स्ट्रांग होता है और स्मरण शक्ति में ये खासकर कारगर है। रिलैक्स। तो ये बच्चों को रोज़ाना सुबह तुला दंडासन आसन करवाए। बैठ जाइए दिव्या। तो ये बच्चों को रोज़ाना तुला दंडासन करवाए, इससे क्या होगा कि आपके बच्चे अच्छे से सवालों का जवाब याद रख पाएंगे, स्मरण शक्ति स्ट्रांग होगी। अब हम दूसरा आसन करेंगे। जैसे कि हम देख रहे हैं कि आजकल की जो भागदौड़ की ज़िंदगी है, किस तरीके से हम मेट्रो सिटी की तरफ भाग रहे हैं, किस तरीके से हम रोज़ाना एक कंपटीशन में, रोज़ाना भाग दौड़ में हम अपने बच्चों के स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। तो योग जो हमारे अमृत मिली है, इस अमृत को हम अपने जीवन में सुचारू रूप से डेली रूटीन के हिसाब से हम इस अमृत को इम्प्लीमेंट करें, जिससे कि बच्चों को अच्छे तरीके से बच्चे योग कर पाएँ। तो सबसे जो ज़्यादा समस्या अभी हम कोविड काल से जो निकले उसके बाद लंग्स से रिलेटेड होती है। तो किस प्रकार हम अपने बच्चों के लंग्स को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, किस प्रकार से हम अपने बच्चों के जो श्वसन क्रिया है, फेफड़े है, छाती है, उसको मजबूत बना सकते हैं, हम वो सीखेंगे। वो करने के लिए हमें सबसे पहले पवन पवन आसन करना पड़ता है। इसको पवन आसन भी कहते हैं, वीरभद्रासन भी कहते हैं। तो क्योंकि ये वीरों का आसन है, वॉरियर पोज आसन भी कहते हैं, इसलिए इसको पवन वीरभद्रासन भी कहते हैं। दोनों पैर आगे इस तरीके से रहेंगे, एक पैर आगे एक पैर पीछे। फिर हाथ को हम ऐसे सीधा करके पीछे की तरफ स्ट्रेट करेंगे। तो हम जब हाथ को इस तरीके से करते हैं तो आप देखेंगे ये जो हमारा छाती है, ये हमारा चेस्ट किस तरीके से स्ट्रेच होता है। तो जब हमारा ये चेस्ट स्ट्रेच होता है तो हमारा लंग्स खींचता है और जब हम सांस लेते हैं तो लंग्स खींच करके उसका एक्सरसाइज होता है और लंग्स तक ऑक्सीजन पहुंचता है, जिससे कि क्या होता है कि हमारा जो लंग्स है वो मजबूत होता है। और ये अगर हम फ्रेश एयर में करते हैं तो लंग्स तो मजबूत होगा ही होगा, हमारे थाइस के मसल्स स्ट्रांग होंगे, हमारी रीढ़ की हड्डियाँ स्ट्रांग होंगी, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा। तो इस तरीके से हम वॉरियर पोज आसन कर, करते हैं। अब वॉरियर पोज से ही आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से एक योद्धा को जंग जीतने के लिए और किस प्रकार से एक योद्धा जब जंग जीतता है तो वो योद्धा कहलाता है। तो जब हम बीमारियों से जंग जीतना चाहें तो वॉरियर पोज आसन ज़रूर करें।
शवासन बहुत आसान सा आसन है। शवासन में हम सभी सो जाते हैं। सो जाइए। शवासन, शव के भांति किया गया आसन शवासन। बच्चों को इस तरीके से सुला देना है। हाथों को आकाश की तरफ रखना है, पलट करके आकाश की तरफ रखें सभी अपने हाथों को। बदन ढीला छोड़े, लंबी गहरी साँसें और आंख बंद। तो ये आसन आप नॉर्मली बच्चों को करवा सकते हैं, शवासन। इससे क्या होगा कि जो भी इंसोमेनिया से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है या फिर बच्चों को आ, जो लैपटॉप कंप्यूटर के पीछे भागते हैं, फिर उनको नींद नहीं आती है, तो उनको इन सारी समस्याओं से निजात मिलेगा। तो इस प्रकार से करके सांसें गहरे लेनी है, पूरे फेफड़ों तक और पूरे पेट तक सांस जाएंगे। सांस कैसे लेना है? सांसों की गति, हम जब सांस लेते हैं तो हम सोचते हैं कि इस प्रकार से लें, इस तरीके से कतई सांस नहीं लेना है। सांस हमें लेना है कि हमें खुद की सांसों की आवाज़ खुद ही सुना सुनाई ना दे। तो इस प्रकार से हमें दो से तीन मिनट तक बच्चों को करवाना है शवासन। स्कूल से आने के बाद बच्चों को इस प्रकार से बैग रख करके इस प्रकार से बच्चों को शवासन करवाएं। अब शवासन से वापस आने का भी एक प्रक्रिया है कि दोनों हाथ ऊपर रहेंगे, एक दूसरे में रब रब करिए। अब धीरे धीरे हाथ नीचे जाएंगे आंखों की तरफ, फिर एक बार और रब करेंगे। हथेलियों से आंखों को ढकेंगे। अब हथेलियों के अंदर आंख को खोलेंगे। अब धीरे धीरे हाथ हटाएंगे और उठ के बैठ जाएंगे। तो इस तरीके से जो हम आसन करते हैं, इस आसन को कहते हैं शवासन। अब जो बच्चे योग में आदत कर लिए रहते हैं, जिनको योग योग को अपनी जीवन शैली में वो बच्चे योग को शामिल कर लेते हैं, तो उनका मन के साथ साथ उनका जीवन भी स्वस्थ रहता है और उनका कंसंट्रेशन पावर बिल्ड होता है। एक और प्राणायाम हम सीखेंगे, उस प्राणायाम का नाम है नाड़ी शोधक प्राणायाम। सुखासन में सभी बैठ जाएंगे। नाड़ी शोधक प्राणायाम, तो नाड़ी शोधक प्राणायाम क्या होता है? नाड़ी शोधक, नाड़ी मीन्स क्या होता है? वेन्स। शोधक मीन्स क्या होता है? प्योरीफाई करना। तो जब नाड़ियों का शोधक होता है, मीन्स नाड़ियों को जब हम अपने वेन्स को प्योरीफाई करते हैं तो वो होता है नाड़ी शोधक प्राणायाम। आप देखते होंगे आपके घर में जो पाइपें हैं, उन पाइपों में जब काई जम जाता है तो आप क्या करते हैं, उस काई को साफ करते हैं ना। उसी प्रकार से हमारी जो नसें हैं, तो नसों में कई बार क्या होता है, बहुत सारी समस्याएं होती है, ब्लड क्लॉटेज हो जाता है, बहुत सारे लोगों को फैट इंक्रीज हो जाता है। तो उससे क्या होता है कि जो हमारे रक्त का संचार पूरे शरीर में अच्छे तरीके से होना रहता है वो हो नहीं पाता।
तो नाड़ी शोधक प्राणायाम हमारे सारे वेन्स को प्योरीफाई करता है। तो नाड़ी शोधक प्राणायाम कैसे करेंगे? सुखासन में बैठ जाएंगे। अब अपने हाथों को उठा करके आप, आपका जो ये केंद्र होता है उस केंद्र में रखेंगे, थर्ड आई पोजीशन में हाथों को उठाएं धीरे से। इस तरीके से हमें करना है। अब क्या करना है, दो हमारी नाड़ियाँ होती है, ये जो हमारे नाक होते हैं ये दो चीज़ों को डेडिकेट करते हैं। नॉस्ट्रल, जो हमारा नॉस्ट्रल होता है, जो हमारा बायां नाक होता है, ये चंद्रमा को डेडिकेट करता है, मतलब शरीर में ठंडक को। ये जो हमारा दायां नाक रहता है यह सूर्य को डेडिकेट करता है, मतलब गर्म को। तो जब भी हमारा ये जो दो नाड़ियाँ रहती है, ये चंद्रमा बायां, दायां सूर्य, तो जब हम अपने मस्तिष्क में, अपने शरीर में शांति लाना चाहते हैं तो ये बाएं नाक से हम श्वास को लेते हैं। क्या फिर अगर जिनका बीपी हाई है तो उन्हें क्या ध्यान रखना है ना, उन्हें कभी भी दाएं नाक से सांस नहीं लेना है बीपी हाई वाले को, क्योंकि ये ऑलरेडी सूर्य सूर्य भेदक नाड़ी होती है। तो हमेशा जिनका बीपी हाई होता है वो बाएं तरफ से ले, जिनका बीपी लो होता है वो दाएं तरीके से, दाएं तरफ से ले। तो इन चीज़ों को हम ध्यान रखें। तो नाड़ी शोधक प्राणायाम स्टार्ट करेंगे। बाएं नाक से लेंगे, दाएं नाक से श्वास को बाहर करेंगे, फिर दाएं नाक से श्वास को अंदर करके बाएं नाक से करेंगे। अब हमें ये बहत्तर बार करना है। क्यों? क्योंकि हमारे जो शरीर में बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ होती है, इसलिए हम इसे बहत्तर बार से शुरू करते हैं नाड़ी शोधक प्राणायाम में। पीठ सीधा, श्वास को धीमी गति में लेना है। अब हमें ये ध्यान देना है कि किस प्रकार से नाड़ी शोधक प्राणायाम को करना है और किन्हें नहीं करना है। तो जिनका अगर बीपी हाई हो उनको तेज़ गति में श्वास को नहीं लेना है, क्योंकि अगर हम तेज़ गति में लेते हैं तो बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन रहता है वो ऑलरेडी हाई फ्लो करता है, तो वो धीमी गति में नाड़ी शोधक प्राणायाम करें। अब दोनों हाथों को आगे करेंगे, एक दूसरे में रगड़ेंगे, आंख और पूरे चेहरे में लगाएंगे और धीरे धीरे आंखों को खोलेंगे। अब हम अंतिम एक प्राणायाम करेंगे, जो प्राणायाम होता है कपालभाति प्राणायाम। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे नाभि में अमृत होता है, जब हम माँ के गर्भ में रहते हैं तब भी हमें भोजन की जो प्राप्ति होती है वो हमारे माँ के नाभि से हमारे नाभि में जो कॉर्ड जुड़ता है उस कॉर्ड के माध्यम से होती है। तो जो पूरी दुनिया में जितनी भी बीमारियां हैं उन बीमारियों का इलाज नाभि में छुपा है, क्योंकि नाभि में अमृत होता है। एक छोटी सी बात आपको बताऊंगी कि जिस प्रकार से जब रावण का वध हुआ था तो राम, राम जी ने कई कोशिशें की, पर रावण का वध तभी हुआ था जब उनके नाभि में जाकर के बाण लगा था। क्यों? क्योंकि नाभि में अमृत होता है। एक बच्चों को गर्भ के अंदर भोजन की जो पूर्ति होती है वो नाभि के ज़रिए होती है, कॉर्ड के ज़रिए होती है। तो नाभि का बहुत महत्व है। तो अपने बच्चों को डेली नाभि से रिलेटेड आसन करवाएं, कपाल भाती करवाएं। तो कपाल भाती करने के लिए हम क्या करेंगे, सुखासन में बैठ जाएंगे, सांस को अंदर भरेंगे और नॉस्ट्रल में मूवमेंट करेंगे, मतलब सांस को एक बार खींचे सभी, अब थ्री स्ट्रोक में बाहर करेंगे, फिर सांस को अंदर भरें, फिर थ्री स्ट्रोक में बाहर करें। जो बिगनर बच्चे हैं वो क्या करेंगे, वो अपने हथेली को नाभि के पास रखेंगे, सांस लेंगे, सांस को बाहर करेंगे, नाभि पे झटका देके, फिर सांस लेंगे, सांस को बाहर करेंगे, नाभि में झटका देके। और जो सीख लिए रहेंगे, अच्छे तरीके से अभ्यासरत रहेंगे, वो इस प्रकार से सुखासन में बैठ करके सांस ले और कंटिन्यू सांसों को बाहर करें। और अगर ये बड़े करना चाहे तो वो अपने बीपी को ध्यान रखें। अगर आपकी बीपी ज़्यादा है तो इसको तीव्र गति में ना करें, उसको धीमी गति में करें। अगर आपका बीपी लो है तो आप नॉर्मल गति में कर सकते हैं। तो ये सारे प्राणायाम और आसन जो हमने आज सीखा, ज़रूरत है कि बच्चों को सुचारू ढंग से अपने जीवन में शामिल करने के लिए, क्योंकि जो स्वस्थ भारत का सपना है हमारे प्रधानमंत्री जी का, जो जो हमने एक सपना देखा है कि हमारे हर एक बच्चे अपने ऊपर मतलब कॉन्फिडेंस के साथ हमारे भारतवर्ष का जो गर्व है वो हमें पूरे विश्व भर में हमें गौरवान्वित करे। तो ये सपना पूरा करने के लिए योग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि योग हमारी भारतीय संस्कृति है और ज़रूरत है कि हम योग को रोज़ाना अपने दिनचर्या में शामिल करें, क्योंकि एक स्वस्थ भारत का सपना हम पूरा कर सकें। तो मैं राफिया नाज आज आप सभी से विदा लेती हूँ, अगली मुलाकात करने के वादा के साथ। तो आप सभी दूरदर्शन के जितने दर्शक हैं सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, जोहार। योग रोज़ाना करें और अपने दिनचर्या में योग को शामिल करें, क्योंकि अगर हमारे बच्चे स्वस्थ रहेंगे तो हमारे कल का भविष्य भारत का उज्जवल रहेगा।